है गाइस आज हम बनाएंगे इस ब्यूटिफूल एंटिक बॉटल आट तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और जो लोग पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं अगर आपको यह आइडिया पसंद आया तो ऐसे ही अमेजिंग डिया आइडियास क के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मैं यूज कर रही हो यह ग्लास बॉटल अगर आपके पास सेम बॉटल अविलिबल नहीं है तो जो भी बॉटल आपके पास है वो आप यूज कर सकते हैं चाहे कोई और कलर की बॉटल हो या फिर ट्रांस्परिंट बॉट का मिक्शर जो फेविकोल ग्लू आता है हमारा वाइट वाला मैं वो यहाँ पर यूज कर रही हूँ फेविकोल में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से इन दोरो ही चीजों को हम मिक्स कर लेंगे इससे जो फेविकोल का टेक्शर है वो थोड़ा सा रणी हो एक और बार हमें इस mixture को apply करना है और फिर इसे हम dry होने के लिए छोड़ देंगे dry होने के बाद हमारी bottle कुछ इस तरह से दिखेगी next हम इसमें designs बनाएंगे with the help of pencil ताकि हम जादर से जादर mistakes बाद में avoid कर सके with pencil जो भी design हमें बनाना है और जो भी corrections है वो हम यहाँ पर कर सकते हैं लेकिन pencil जो है हमें बहुत ही हलके हाथों से चलानी है इसमें उसके बाद हम लेंगे clay मैं यहाँ पर homemade clay यूज़ कर रही हूँ मेरे homemade craft supply वाले वीडियो में जो मैंने clay बनाया था यह उसी batch का clay है and it's been more than 3 months और यह clay अभी भी बहुत ही अच्छी condition में है so just with 3 ingredients हमने यह clay बनाया था अगर आपको यह homemade clay recipe try करनी है तो link आपको इसका description box में मिल जाएगा otherwise आप कोई भी air dry clay यहाँ पर use कर सकते हैं clay से जो भी designs हम बना रहे हैं उन्हें bottle में लगाने से पहले हमें glue लगाना है ताकि जो clay है हमारा वो अच्छे से चिपक जाए and बाद में यह निकलेना और फिर इसे हम dry करने के लिए छोड़ देंगे कितना time इसे dry होने में लगेगा यह depend करता है कौन सा clay आप use कर रहे हैं for me it took around 12 hours for drying and again thickness के उपर भी drying time depend करता है clay हमारा यहाँ पर अच्छे तरीके से dry हो चुका है next step में हम tissue paper के edges को थोड़ा सा shape देंगे for that हम paint brush को पानी में dip करके tissue paper के corners में इस तरीके से लगाएंगे इससे जो यह corners है वो थोड़ा से moist हो जाएंगे and then easily इस part को हम finger से remove कर सकते हैं and once we are done जो हमारी bottle है वो कुछ इस तरह से दिखेगी now हम apply करेंगे इसमें colors पहले हम इसमें black color का base देंगे मैं यहाँ पर flat brush यूज़ कर रही हूँ black color apply करने के लिए and next जो यह थोड़े बहुत portions रह गए हैं इन्हें cover करने के लिए हम round brush का use करेंगे so सबसे छोड़े size का जो भी brush आपके पास available है आप वो यूज़ कर सकते हैं black color जब एक बार dry हो जाएगा उसके बाद हम इसमें next color apply करेंगे because bottle का color brown है तो red color मैं यहाँ पर use कर रही हूँ अगर आप किसी और color की bottle यूज़ कर रहे हैं इस bottle art को बनाने के लिए so bottle के color के accordingly ही आप color choose कीजिए and अगर आपकी bottle transparent है then आप same color combination भी use कर सकते हैं जितना possible हुआ मैंने finger से ही red color apply किया है because मुझे लगता है कि textures जादा better उभर कर आते हैं जब हम finger से color apply करते हैं यह tip मैंने अपने previous videos में भी आपसे कई बार share की है and if you don't prefer applying color with your finger आप brush का use भी कर सकते हैं and lastly हम इसमें कुछ gemstones लगाएंगे इससे हमारी bottle का overall look और भी ज़्यादा enhance हो जाएगा favicol oil fix adhesive मैं यहाँ पर use कर रही हूँ इन gemstones को चिपकाने के लिए आप fevy bond, hot glue gun या कोई और भी super glue जो भी आपके पास available हैं आप वो use कर सकते हैं and this is the final look guys I hope आपको ये unique सा antique bottle art design पसंद आया होगा I tried my best to explain each and everything to you in the easiest way I can so video अगर आपको पसंद आई हैं तो प्लीज लाइक जरूर करें and अपना feedback भी आप शेयर कर सकते हैं मुझ से comment section में and these are few more bottle painting and bottle art ideas of mine in case you want to watch more bottle craft ideas इसकी playlist का link description box में available है मैं मिलूंगी आप से next video में thank you for watching, bye bye, take care कर दो कर दो